नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं आदेशपुरी। kusheshwar sthan उपचुनाव के लिए बड़ा ही फेमस हुआ है अभी, और जितने भी बड़े नेता हैं बिहार के वो इस जगह पे पहुंच रहे हैं। आपको बताएं कि नीतीश कुमार 15 साल के डेवलपमेंट को अपने लेकर जो है चुनाव में उतरे हैं, उनके प्रत्याशी उतरे हैं। उनके विधायक शशिभूषण हजारी जिनका निधन हो गया, वो भी 15 साल से यहाँ पर विधायक थे। 2020 के भी विधानसभा में चुनाव में उन्होंने विजय दर्ज किया था। लेकिन आप देख लीजिए, ये जो इलाका आप देख रहे हैं, देखिए पूरा ये आपको बता दें कि बेनीपुर के बाद से, Darbhanga से आप चलेंगे तो बेनीपुर के बाद से लगभग ये 40 किलोमीटर का जो इलाका है इसी तरह पानी में डूबा हुआ है। केवल सड़क है। और ये जो इलाका अभी जब हाँ जहाँ हम हैं, कुशेश्वर नाथ मंदिर से महज 2 से 300 मीटर की दूरी पर होगा। और आप देख सकते हैं कि पूरा इलाका जो है यहाँ पर पानी और, और आपको बता दें कि ये जो पुल देख रहे हैं, सड़क जो है पुल बना हुआ है, लेकिन सड़क जो है पूरी तरह से टूटा हुआ है। यहाँ मटेरियल गिराया गया है इसको बराबर करने के लिए, लेकिन जितना पानी है और बरसात में आप सोच सकते हैं कि यहाँ पर क्या स्थिति होती होगी। आ, आप देख सकते हैं वहाँ पर जो थ्रेसर रखा हुआ है, आप दिखाए जरा पीछे थ्रेसर रखा हुआ है वहाँ पर, और वो चारों तरफ से पानी से डूबा हुआ है इलाका, यानी कि गेहूं के दौनी के लिए जो है उसे रखा गया है, लेकिन पूरा इलाका पानी से भरा हुआ है। और हमने जितने लोगों से यहाँ बात की उन सभी लोगों का यही कहना है कि जो भी यहाँ सरकार में आए वो केवल बाढ़ के इस पानी से पानी का निकासी का बंदोबस्त कर दे ताकि यहाँ पर कृषि कार्य होते रहे। इसके अलावा बताएं आपको, जो सारा इलाका है कुशेश्वर पक्षी विहार के लिए भी फेमस है। साइबेरियन जो क्रेन है, बर्ड्स हैं, वो आते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर कुछ लोग हैं, इनसे ही हम बात करेंगे। आखिर जो आपका जो सारा इलाका है, मैं तो देख रहा हूँ कि पूरा पानी से डूबा हुआ है, केवल सड़क और जो कस्बा है छोटा-छोटा वही बचा हुआ है। क्या लगता है 15 साल में नीतीश कुमार कहते हैं कि बिहार में सुशासन की सरकार आई, डेवलपमेंट हुआ, kusheshwar sthan क्यों पीछे रह गया?
सर kusheshwar sthan इसलिए पीछे रह गया जो ये सरकार जो है और kusheshwar sthan विधानसभा पर जो है ध्यान देने के नाम नहीं ले हैं, क्या समझे।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसलिए जो उनका जो है जो पंद्रह काल पंद्रह साल से उनका ही विधायक बनते रहे हैं यहाँ, क्या समझे।
हम्म, हम्म,
और इस बार जो है सो महा मुकाबला दोनों का टस है, तेजस्वी यादव और तीर छाप में, क्या समझे।
हम्म, हम्म।
इसलिए जो है सब पूरा ध्यान और पूरा अथी देख रहे हैं, जो पूरा अफसर सब आकर के अपना अपना निगरानी कर रहे हैं।
क्या आपको क्या लगता है कि लालू यादव खुद बदनाम रहे हैं कि डेवलपमेंट नहीं किए, बिहार को बर्बाद किए? इतना बड़ा ये जो समस्या है, नीतीश कुमार भी अभी तक इसको सॉल्व नहीं कर पाए हैं, तेजस्वी यादव कर पाएंगे क्या ये समस्या जो है?
देखिए, युवा नेता है और युवा क्रांतिकारी हैं और वो अपना माइंड मिजाज से चलेगा तो सही में कर सकते हैं।
हम्म,
तेजस्वी जी भी दो बार आ चुके हैं, तीसरा बार भी आ, आ रहे हैं, क्या समझो वो कर सकते हैं।
अच्छा, आप यहाँ पर रहते हैं, आपने बताया मैं आपका घर है यहीं पर, और आपका ये जो पक्षी विहार का इलाका है, सरकार ने इसके लिए कुछ किया है या बस छोड़ दिया है, बस घोषित कर दिया है?
देखिए, सिर्फ घोषित करके छोड़ दिया है।
हम्म।
देखिए, ये रेलवे विभाग का बांध है, क्या समझे, यहाँ जंक्शन बनेगा।
हम्म।
ये रेलवे विभाग का बांध है और ये सिर्फ घोषित करके छोड़ दिया है और ना यहाँ रेलवे का काम हुआ है, ना अभी तक रोड बना है, ना पानी का निकासी है।
हम्म।
देखिए, ये दुर्लभ है यहाँ का समस्या। और खेती मक्की गेहूँ कुछ नहीं होने जा रहा है। अगले साल हुआ भी और इस साल होगा भी नहीं।
अच्छा, ये हमेशा से ये स्थिति है या फिर मधुबनी में कहा जाता है कुछ ऐसा तटबंध बना दिया गया है बांध, जिसके कारण यहाँ पानी ज़्यादा इकट्ठा हो रहा है?
देखिए, वहाँ Darbhanga का पानी आता है और कमला करे कोसी का सब का निकासी है kusheshwar sthan मुँह छोड़ रखा हुआ है।
हम्म हम्म।
सारे का सारे पानी यहाँ के इकट्ठा होता है और kusheshwar sthan के जितना ये इलाका है सबको परेशानी से झेलना पड़ता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
क्या समझे? आ
अच्छा, आगे कितना किलोमीटर तो और ऐसा ही स्थिति है?
ऐसा स्थिति है, आगे जो है पाँच किलोमीटर दूरी तक जाइएगा तो बांध बड़का है, उस पार बांध है, चार पांच बांध मिलेगा, ऐसे बांध के रखा हुआ है पानी का घेरावा करने के लिए।
हम्म हम्म।
लेकिन ये पानी जो है वही बांध के निकासी टूटा हुआ है, फुइया गांव पड़ता है, वहाँ से टूटा हुआ है, उधर से निकासी करके इधर की तरफ आ जाता है।
हम्म। अच्छा, तो तो आपको हम बताएं कि हालांकि आप जो इलाका ये देख रहे हैं ये ये पूरा मेन इलाका नहीं है जो कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य का दर्जा दिया दिया गया है।
जी सर।
जो आगे का इलाका है वो बहुत बड़ा झील है और यहाँ पर पक्षी आते हैं। तो चलिए, बाढ़ के अगर पानी का आप निदान नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इस पक्षी अभ्यारण्य को भी इतना डेवलप किया जाए कि देश विदेश से जो सैलानी आते हैं वो कम से कम यहाँ पे आके प्रकृति के इस नज़ारे का, पक्षियों का आनंद ले सके। आप चले जाइए सरिस्का, राजस्थान, वहाँ देखिए बहुत छोटा इलाका है, इतना बड़ा इलाका भी नहीं है और इतना ना यहाँ इतने के इतना बड़ा बड़ा वहाँ ना झील है, छोटा छोटा झील है, लेकिन वहाँ पर उसको ऐसे डिज़ाइन से डेवलप किया गया है कि हज़ारों लाखों जो हैं देश विदेश से पर्यटक आते हैं और उससे कमाई भी होती है। तो संभावनाएं हैं इस बाढ़ के पानी से, इस दलदल से भी संभावना है, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है, बस कहने के लिए घोषित कर दिया गया है। हर एक ज़िले में अगर देखा जाए तो इस तरह का पक्षी अभ्यारण्य है, चाहे कांवर झील देखिए आप बेगूसराय में, पूर्वी चंपारण में सरोतर देखिए, पश्चिमी चंपारण में भी है। लगभग हर एक ज़िलों में ऐसी स्थितियां हैं जहां पर बाढ़ का पानी आता है, लेकिन बावजूद इसके पूरी तरह से इग्नोर किया गया है, कोई ध्यान नहीं है। और चुनाव है, चुनाव में सभी दल के नेता आ रहे हैं, कुशेश्वर महादेव जी का माथा टेक रहे हैं और डेवलपमेंट का वादा कर रहे हैं। तो देखने वाली बात है कि पंद्रह साल के सुशासन में भी इस जगह का उद्धार नहीं हो पाया, अब कितने समय तक लोगों को इंतजार करना पड़ेगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।